सुन्दरवन लंबे समय से अपनी प्राकिर्थी खुबसूर्थी के लिए जाना जाता है। सुन्दरवन का नाम इस जंगली इलाके में भारी संख्या में पाए जाने वाले सुन्दरवन लिया गया है। और साथ ही बंगाली भासा के सब्द सुन्दूर का प्रयोग करके इस बन का नाम सुन्दरवन रखा गया है। आम भासा में लोग इस बन को सुन्दरवन या फिर सुन्दरवन के नाम से जानते हैं। इस बन में मौझूद मैंगरो जंगल यहां के रोल बैंगोल टाइगर का घर माना जाता है जो कि दल्दली जमीन पर बना हुआ है। इस जंगल में पाये जाने वाले अधिकतर बाग इस दल्दली जमीन में रहना पसंद करते हैं। सुन्दरवन का इतिहास लगबख 302 के आसपास का माना जाता है और इसका प्रमान बगमरा इलाके में मिले और सेसों से मिलता है। सुन्दरवन में कई तरह की बनस्पतिया पाई जाती है जो कि पूरी दुनिया में सिर्फ यही पर ही मिलती है। आप लोगों को जानकर हैरानी होगी कि सुन्दरवन में भारत का सबसे बड़ा फिसरी बोर्ड इस्थापित किया गया है। लगबग 50 हेक्टियर इलाके में इस छेतर में फिसरी बोर्ड का प्रजेक्ट चलता है। यानि कि इस इलाके से बहुत सारी मचलियों का उत्पादन किया जाता है। सुन्दरवन में अस्तंधारियों की 50 से अधिक प्रजातिया पाई जाती है। इसके अलावा 60 से ज्यादा रहने वाले जियों की प्रजातिया और 300 से ज्यादा पक्छियों और बनस्पतियों की प्रजातिया पाई जाती है। सुन्दरवन लगबग 10,000 वर्ड किलोमेटर के छेतर में फैला हुआ है। जिसमें से 6,000 वर किलोमीटर सिर्फ बंगलादेश में ही आता है और भारत के हिसे में सिर्फ 4,110 वर किलोमीटर ही आता है। और यह छेतरपूरी दुनिया में रोयल बेंगल टाइगर के लिए प्रसीद है। सुन्दरवन विश्वक का सबसे बड़ा डेल्टा है और यहाँ पर गंगा और प्रहंपुत नदियों के मिलने से इस डेल्टा का निर्मान होता है। सुन्दरवन को युनेस को दोचा दोड़ा वर्ल हेरिटेज साइप में सामिल किया गया है, जिसकी वजह से इसका सनव्चन काफी बरे अस्तर से हो रहा है। दोस्तों आप लोगों को यह जानकारी कैसी लगी कमेंट सेक्षन में जरूर लिखेगा अगर वीडियो अच्छा लगे तो इसको सेर जरूर किजिए तो चली मिलते फिर से एक नए वीडियो में एक नए जानकारी के सांथ तब तक के लिए आप लोग अपना ख्याल रखें ज